इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sensor-On 50 टैबलेट एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका इस्तेमाल पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी कि नपुंसकता के इलाज के लिए किया जाता है। यह लिंग में रक्त के प्रवाह को बढ़ाकर काम करता है। यह पुरुषों को इरेक्शन प्राप्त करने या बनाए रखने में मदद करता है। यह दवाओं के एक समूह से संबंधित है जिसे फॉस्फोएस्टरेज टाइप 5 यानी कि पीडीई 5 अवरोधक के रूप में जाना जाता है। Sensor-On 50 टैबलेट को खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है। इसे आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार सख्ती से लिया जाना चाहिए। सेक्स करने की योजना बनाने से पहले आपको लगभग एक घंटे का समय लेना चाहिए। काम करने में लगने वाला समय एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होता है, लेकिन इसमें सामान्य रूप से 30 मिनट और एक घंटे के बीच का समय लगता है। यदि आप यौन रूप से उत्तेजित होते हैं तो यह दवा आपको केवल इरेक्शन प्राप्त करने में मदद करेगी। हालांकि अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन नहीं है तो आपको यह दवा नहीं लेनी चाहिए। इसे दिन में एक बार से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। इस दवा के सबसे आम दुष्प्रभाव फ्लशिंग यानी कि गर्मी की भावना, सिरदर्द, चक्कर आना, धुंधली दृष्टि, मांसपेशियों में दर्द, पेट खराब और दाने हैं। अपने चिकित्सक से बात करें यदि कोई दुष्प्रभाव आपको परेशान करता है या दूर नहीं होता है। यह दवा महिलाओं द्वारा उपयोग के लिए अभिप्रेत नहीं है और पुरुषों को पहले डॉक्टर से बात किए बिना नपुंसकता का इलाज करने के लिए किसी अन्य दवा का उपयोग करने से बचना चाहिए। इसे नाइट्रेट्स यानी कि अक्सर सीने में दर्द या एंजाइना के लिए दी जाने वाली नामक दवाओं के साथ लेना खतरनाक हो सकता है। यदि आपको दिल या लीवर की गंभीर समस्या है, हाल ही में स्ट्रोक या दिल का दौरा पड़ा है या यदि आपको निम्न रक्तचाप है तो इस दवा को न लें। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप इसे लेने से पहले इन या किसी अन्य स्वास्थ्य समस्या से पीड़ित हैं। यदि यह दवा आपको चक्कर महसूस कराती है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे साइड इफ़ेक्ट की संभावना बढ़ जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।